question number 20 a bicycle wheel makes 5000 revolutions in moving 11 km find the circumference and the diameter of the wheel, दो चीज़े निकालनी है आपको circumference भी निकालना है और diameter भी निकालना है तो पहले हम निकालेंगे circumference of wheel तो आप लिखें सबसे पहले क्या आप लिखें circumference of wheel निकालना है तो formula लगाना आप कि distance को रखना उपर distance कौन सी? जो cover कर रहा है कौन? wheel, उसको रखना उपर और नीचे रिखना क्या? number of revolutions ठीक है? तो देखो कितना distance cover कर रहा है wheel? 11 km ठीक है? और कितने revolutions है? वो है 5000 और ये जो 11 दे रखा था kilometer में था आप इसे centimeter में convert कर लें क्योंकि एक kilometer में कितने होते है? 5, 0 centimeter तो आप क्या करें? इससे multiply कर दें कितने 0 से? 5, 0 से तो 1 के पीछे 5, 0 तो ये आपका answer किसमा आजाएगा? सेंटीमेटर में है तो देखो 3, 0 से तो 3, 0 कैंसल और 5 से ये 20 टाइम्स और 20, 11 जा कितना होगा? 2, 2, 0 centimeter ये क्या है आपका? circumference of wheel तो हमने circumference तो निकाल दिया आप क्या निकालना है? diameter of the wheel तो आप लिखना circumference of wheel जो है कितना आया है? 220 centimeter लेकिन circumference जो होता है उसका formula क्या होता है? diameter के case में pi d pi d को 220 centimeter के equal लग दें और यहाँ से d आप बता सकते हैं तो pi की value 22 upon 7 into d equals to 220 centimeter हमें चाहिए d तो 220 के उस तरफ जाएगा 7 उपर और 22 नीचे इतने centimeter इससे ये 10 times और diameter होगा 10 7 जा 70 centimeter यही हमारा क्या है? answer चलते हैं next question पर